हाय एवरीवन, आप सबका स्वागत है CODE4EDUCATION में। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं गाइज आपका top 10 VS Code extension. सबसे इंपॉर्टेंट गाइज कि इस वीडियो के लिए आप सबका बहुत कमेंट आया मेरी हर एक वीडियो पे, एंड आपने इंस्टाग्राम पे भी मेरे को बहुत मैसेज करे इस चीज के लिए। तो मैं आपको सबसे पहले top 10 VS Code के एक्सटेंशन बताऊंगा, एंड इसी वीडियो के अंदर मैं आपको 5 बोनस आपके एक्सटेंशन भी है वो कौन से होने वाले हैं वो भी देखेंगे, स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे सब कुछ कि किस तरीके से आप उसको यूज कर सकते हैं एंड इंस्टॉल कर सकते हैं, सब कुछ देखेंगे गाइज। एंड गाइज जितने भी नए यूजर है ना, मैं उनको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने बूटस्ट्रैप 5 सीखना है, अगर आपको बूटस्ट्रैप 5 सीखना है तो आप बूटस्ट्रैप 5 की ये सीरीज आपको दिख रही होगी 50 वीडियोस की, ये आप देखिए। एंड इसी के साथ में आपको बूटस्ट्रैप 5 के अंदर मैंने 10 रियल वर्ल्ड के प्रोजेक्ट भी दिए थे, वो भी आप देख सकते हैं साइड बाय साइड। तो ये प्लेलिस्ट दोनों यहाँ पे अवेलेबल है। एंड जब आप ये दोनों कवर कर लेंगे तो इसके बाद जितने भी प्रोजेक्ट्स आप बनाएंगे उनको फ्री में होस्ट एंड फ्री में डोमेन नेम आपको कैसे मिलेगा, तो उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखी है यहाँ पे टिप्स एंड ट्रिक्स करके, यहाँ पे इसको देखेंगे आप तो इसके बाद में आपको पता लग जाएगा कि आप एक वेबसाइट को free domain and free hosting में किस तरीके से यूज कर सकते हैं गाइस, ठीक है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले पहले एक्सटेंशन की, वो कौन सा होने वाला है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक अपना एडिटर ओपन करना है VS Code। And मैंने यहाँ पे 3 डमी फाइल बना रखी है गाइस, जिनके थ्रू मैं आपको आज ये जितने भी एग्जांपल देने वाला हूं ना वो सारे इन्हीं के साथ होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे HTML की एक डेमो फाइल बना रखी है, एक style.css की एंड एक है main.js, ओके। बट बात करते हैं यहाँ पे एक्सटेंशन, ठीक है, कि मैं इस तरीके से एक्सटेंशन किस तरीके से यूज करता हूं, ओके। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे ये सेटिंग्स का आइकन दिख रहा है आपको VS Code का, इस VS Code के सेटिंग के आइकन पे आप क्लिक करेंगे। देन उसके बाद में यहाँ पे एक्सटेंशन आपको दिख रहा है, इस पे आप करेंगे क्लिक। क्लिक करने के बाद में जो भी मैंने इंस्टॉल्स कर रखे हैं ना, ये सारे के सारे यहाँ पे अवेलेबल है। बट मैं वन बाय वन करके आपको चलता हूँ एंड कौन कौन से हैं वो वो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लेता हूँ HTML के लिए, ठीक है। अब मैं HTML के लिए कौन सा इंस्टॉल करता हूं, तो सबसे पहले ये आपका आता है HTML snippet, ओके। अब ये करता क्या है, जैसे कि आपको यहाँ पे ये सर्च करना है, ये सर्च करने के बाद में यहाँ पे सबसे पहले आप देखेंगे किसने क्रिएट करा, उसका नाम यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है, कितने यूजर्स हैं, लाइक यहाँ पे आपको नंबर ऑफ यूजर्स दिख रहे होंगे, कितने, कितने लोगों ने यहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है एंड उसकी रेटिंग भी यहाँ पे आपको विजिबल हो रही है, ओके। एंड इसी के साथ में इसको इंस्टॉल कर लेंगे आप। तो इंस्टॉल करने के बाद आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन करने के बाद में इसका यहाँ पे यूजेस भी दिखा रखा होता है एग्जाम्पल में, ओके। एंड इसका यूज हम कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं, ठीक है। अगर सपोज आपने इसको इंस्टॉल कर लिया, इंस्टॉल करने के बाद में ये आपकी हेल्प कैसे करेगा, तो आपकी हेल्प ये करेगा कैसे, सबसे पहले मैं इस साइड वाले को कर दूं यहां से क्लोज, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे लेना है आपको शिफ्ट के साथ में exclamation sign and then enter मार देना है। जैसे ही मैं यहाँ पे एंटर मार दूंगा तो आपका डमी, इट मींस कि जो HTML5 का स्ट्रक्चर होता है ना, वो आपके सामने यहाँ पे विजिबल हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको डॉक टाइप दिख रहा होगा, HTML, head, meta tag, responsive के लिए viewport and title and then उसके बाद बॉडी एंड यहाँ पे आपका यहाँ पे HTML, आप समझ रहे हैं। तो ये किस तरीके से आया, ये आपका एक्सटेंशन यूज करने के बाद आया मेरा। यहाँ पे जो HTML स्निपेट हम यूज कर रहे हैं ना, इस एक्सटेंशन को यूज करने के बाद में ये चीजें सारी चल रही हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसके बाद में नेक्स्ट एक्सटेंशन की कि वो कौन सा होने वाला है।
तो सेम गाइज यहाँ पे क्या करना है आपको, वही सेटिंग, सेटिंग के बाद यहाँ पे एक्सटेंशन पे जाना है। एक्सटेंशन पे आने के बाद में सबसे पहले अभी जो आपको नेक्स्ट करना है, सेम आपका HTML CSS से ही रिलेटेड है पहले, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप ही मैं आपको बताऊंगा जो कि आपके काम आ सके। एंड then second है जो हमारा यहाँ पे वो है आपका HTML CSS support, okay. HTML CSS support के अंदर आपको यहाँ पे विजिबल हो रहा होगा, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको ओनर का नाम दिख रहा है जिसने भी क्रिएट करा है। एंड then उसके बाद में नंबर ऑफ यूजर, कितने लोगों ने यहाँ पे इसे इंस्टॉल कर रखा है एंड उसकी रेटिंग आपको यहाँ पे विजिबल हो रही है। इसको कर लेंगे आप इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद में आप स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में यहाँ पे भी ये डमी दिखा रहे हैं किस तरीके से आप ये यूज कर सकते हैं, यहाँ पे आपके सामने विजिबल है। अब इसका यूज क्या है गाइस, ठीक है। इस वाले का आपको यूज सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जब आप क्या करेंगे, जब आप HTML create करेंगे ना, सपोज मैंने यहाँ पे आपका ये डमी जो प्रीवियस वाला मैंने अभी एक्सटेंशन बताया उससे मैंने ये क्रिएट कर लिया। क्रिएट करने के बाद सपोज मैं एक डिव ले रहा हूँ, ठीक है। एक डिव के बाद में मैं यहाँ पे क्लास ले रहा हूँ, ठीक है। क्लास के साथ में यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे सपोज मैं यहाँ पे लिख देता हूं एक चीज, ये देखिए मैं यहाँ पे क्या करूंगा, कंट्रोल प्लस एंड प्लस के साथ में यहाँ पे स्पेस बटन, ये देखिए कंट्रोल, कंट्रोल के साथ में प्लस, प्लस मैं बोल रहा हूं तो प्लस दबाना नहीं है गाइस, कंट्रोल को प्रेस करके रखना है एंड then उसके साथ में स्पेस बटन को यहाँ पे प्रेस करेंगे तो उसके बाद में यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा होगा। तो देखिए ये आपको चीज विजिबल हो रही है। अगर यही चीज मैं यहाँ पे क्या करूं, यहाँ पे सपोज मैं डिव ले लूं, ठीक है, ये देखिए यहाँ पे डिव ले लूं, यहाँ पे क्लास ले लूं एंड क्लास के बाद में यहाँ पे मैंने बीटीएन, ये देखिए, एंड यहाँ पे मैंने स्पेस कर दिया, तो देखिए ये चीज आपको विजिबल हो रही है, ठीक है। ये किस तरीके से, ये आपकी स्पेस के साथ में कंट्रोल स्पेस आप करेंगे ना तो यही चीज आपकी यहाँ पे भी काम आ रही है। ये चीज तो आपकी हो गई HTML के लिए, और यही चीज आप यहाँ पे CSS में करेंगे ना तो यहाँ पे कंट्रोल स्पेस आप करेंगे ना तो देखिए ये सारी की सारी आपकी प्रॉपर्टीज आपको यहाँ पे विजिबल हो रही है कि किस तरीके से आप चीजें चला सकते हैं ब्लैंक में भी, ओके। ये आप समझ रहे हैं। तो ये सारे के सारी शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टीज हैं जो कि आप चला सकते हैं। सपोज मैंने यहाँ पे पी ले लिया, कॉर्नर लिया, स्पेस ले रहा हूं एंड then उसके बाद में आपको यहाँ पे विजिबल हो रहा है तो देखिए, ठीक है, ये देखिए, ठीक है, ये सारे की सारी चीजें आप समझ रहे हैं कि किस तरीके से चल रही है। तो ये प्रॉपर्टी आपकी इसमें हेल्प कर सकती है, ये एक्सटेंशन आपका इसमें हेल्प कर सकता है। जो आपके शॉर्टकट अवेलेबल होते हैं ना आपके HTML CSS से सपोर्ट करने वाले, वो आप इसके थ्रू चला सकते हैं गाइस, ठीक है। किस तरीके से आपको नेम लेना है, किस तरीके से आप चीजें चला सकते हैं, ये सारी चीजें। अब बात करते हैं इसके बाद में नेक्स्ट कि नेक्स्ट कौन सा आपका एक्सटेंशन होने वाला है, तो देखते हैं नेक्स्ट को। तो नेक्स्ट के लिए चलते हैं यहाँ पे। सो गाइस यहाँ पे चलेंगे अगेन यहाँ पे सेटिंग पे, यहाँ इसके बाद आएंगे यहाँ पे एक्सटेंशन पे। एक्सटेंशन पे आने के बाद में अब क्या करना है आपको, अब इसके अंदर आपका एक और जो आपका ये हो गया आपका HTML के लिए, एक हो गया HTML CSS के अंदर स्पेस के साथ में क्लासेस कैसे मिलती है। अब मेन बात करते हैं यहाँ पे आपका कि इसी के अंदर जो आपका CSS है ना, अब CSS किस तरीके से आप जल्दी लिख सकते हैं क्लासेस को, तो उसके लिए भी हमारे पास में यहाँ पे बहुत सारे अवेलेबल होते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बता दूं तो यहाँ पे लेंगे हम फोर CSS, ठीक है। आपको क्लास नेम लिखना है यहाँ पे, ये देखिए क्लास नेम इन HTML, ये चीज आप लिखी। ये लिखने के बाद में ये वाला आ रहा है आपके सामने, ठीक है, इसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में आप करेंगे इसे इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद में यहाँ पे आपका ऑनर का नेम आ रहा है, then उसके बाद में यूजर, नंबर ऑफ यूजर, कितने लोगों ने इसे इंस्टॉल कर रखा है, एंड यहाँ पे आपका स्टार कि स्टार कितने लोगों ने दिया है। इसको इंस्टॉल करने के बाद में यहाँ पे आपको बॉटम में नीचे दिख भी रहा होगा कि किस तरीके से आपको इंडिकेट करता है कि लाइक कि जो भी आप क्लास राइट कर रहे हैं ना, वो पहले से ही आपको इंडिकेशन में दे देगा कि लाइक इसकी फुल फॉर्म क्या होने वाली है। ओके, तो इसको देखते हैं कि किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। तो चलेंगे यहाँ पे एचटीएमएल में। एचटीएमएल में आने के बाद सबसे पहले यहाँ पे मैं एक डिव ले लेता हूँ, यहाँ पे क्लास लेता हूँ एंड क्लास के अंदर सपोज मैं यहाँ पे बीटेन ले रहा हूँ। देखिए इस बीटेन पे आने के बाद में आपने देखा कि लाइक ये सबसे पहले मेरा यहाँ पे बूटस्ट्रैप का तो आ ही रहा है। अब ये कैसे आता है वो भी अभी मैं बताता हूँ। एंड इसके बाद में आप आपको दिख भी रहा होगा, तो देखिए डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे सारे के सारे अवेलेबल हो भी रहे हैं, ये देखिए, ठीक है। तो ये क्या करता है आपका, ये एक्सटेंशन आपका क्या करता है कि जो भी क्लास आपके पास में है ना, उसको पहले ही, it means कि उसकी पहली फुल फॉर्म बता देता है। ये देखिए यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है कि एक रैंडम न्यू नेम भी आप लेने की कोशिश करेंगे ना, तो वो भी आपके सामने यहाँ पे अवेलेबल होगी। ओके, किसके साथ में, इसके साथ में, जो कि आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ एक्सटेंशन, ठीक है। अब बात करते हैं इसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट गाइस, जो कि मैंने आपको हर एक जो सीरीज मैंने आपको कंप्लीट करी है बूटस्ट्रैप की एंड बूटस्ट्रैप के प्रोजेक्ट, उसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपके इसी के थे कि बूटस्ट्रैप के शॉर्टकट्स कैसे आपको मिल जाते हैं VS Code के अंदर। तो देखते हैं वो कौन सा एक्सटेंशन है इसके अंदर। तो यहां चलेंगे सबसे पहले अपना सेटिंग पे अगेन, एंड सेटिंग पे आने के बाद एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद में अब यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं बूटस्ट्रैप 5 के लिए भी आपके पास में अवेलेबल है। तो आप लिखेंगे बूटस्ट्रैप 5 एंड बूटस्ट्रैप 5 में लिखने के बाद में सबसे पहले आपके सामने ये आपको आइकन दिख रहा है, ठीक है। ऑनर का नाम याद रखिए, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे यूजर, नंबर ऑफ यूजर कितने हैं, क्योंकि अभी आपको पता है बूटस्ट्रैप 5 जस्ट नया है एंड then उसके बाद में VS Code में भी ये चीजें नहीं आई हैं, तो यहाँ पे नंबर ऑफ यूजर कम है, बट ये आपकी बहुत हेल्प कर सकता है गाइस, ठीक है। तो यहाँ पे आप इस, आपके सामने यहाँ पे एग्जांपल है कि किस तरीके से आपको यूज करना है। अगर ये एग्जांपल आपको नहीं समझ में आ रहा तो मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि ये चीज किस तरीके से वर्क होगी, ठीक है। तो यहाँ चलेंगे अपने यहाँ पे एंड यहाँ पे आने के बाद में अब आपको क्या करना है, सपोज आप यहाँ पे क्या करना चाहते हैं कि बूटस्ट्रैप 5 का कोई एलिमेंट क्रिएट करना चाहते हैं लाइक फॉर्म, ओके। तो मैं यहाँ क्या करूंगा, शॉर्ट फॉर्म है उसकी BS5, ठीक है, एंड यहाँ लिख दूंगा फॉर्म। ये देखिए जैसे ही मैं फॉर्म लिख दूंगा तो फॉर्म लिखने के बाद में यहाँ पे इनपुट एंड लेबल आपके सामने आ गया, आपको दिख रहा है विजिबल, ओके। एंड यही चीज आपके सामने अगर मैं और कुछ लिख दूं, सपोज और कुछ चाहिए मेरे को बूटस्ट्रैप का, ठीक है, BS5 model कर देता हूं मैं, देखिए तो मैं जैसे ही मॉडल पे क्लिक करूंगा ना तो यहाँ पे आपका मॉडल का बटन, ठीक है, एंड उसके बाद में यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है कि पूरा का पूरा आपका मॉडल आ गया, ठीक है, उस मॉडल के अंदर आपके बटन भी है एंड then उसका फंक्शन भी आपके सामने यहाँ पे अवेलेबल है। ये सारी चीजें कैसे पॉसिबल है, तो ये सारी की सारी चीजें आपकी पॉसिबल है आपकी इस वाले एक्सटेंशन है जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूं। और ये सारे के सारे शॉर्टकट्स आपको तभी यूज कर पाएंगे आप जब बूटस्ट्रैप 5 की सीरीज आपने मेरी देखी होगी देन उसके अंदर आपने टॉपिक पढ़ रखे होंगे, तब जाके आप ये चीज कर सकते हैं। ये बात तो हो गई आपकी बूटस्ट्रैप 5 की, ओके। अब सपोज आप बूटस्ट्रैप 4 भी यूज करते हैं तो बूटस्ट्रैप 4 के लिए कैसे करेंगे आप, तो देखिए सबसे पहले हमने इसको तो इंस्टॉल कर लिया, इसके साथ में आपको एक चीज और करनी होगी इंस्टॉल, जो कि है बूटस्ट्रैप 4 की। तो 4 के लिए हम यहाँ पे लिखेंगे आपका स्निपेट, ठीक है, जो कि हम यूज कर रहे हैं खुद ही, उस चीज को हम यहाँ पे करेंगे। यहाँ पे देखिए इस वाले को हम देखेंगे, इसमें भी आपको नंबर ऑफ यूजर दिख रहे होंगे, ठीक है, एंड यहाँ पे आपको जितने उन्होंने भी स्टार दे रखा वो, इसको इंस्टॉल करने के बाद में यहाँ पे चीजें आपको दिख भी रही होंगी। तो देखिए किस तरीके से आप फॉर्म बना सकते हैं, किस तरीके से आपको चीजें मिलेंगी इसके अंदर, किस तरीके से चीजें मिलेंगी, ये वही फॉर्मेट है, बस बस वो एडवांस हो गया आपका बूटस्ट्रैप 5 के अंदर। अब मैं 4 के अंदर की चीजें आपको दिखाऊं एंड 4 के अंदर की चीजें दिखाऊं, अगर आप ये दोनों के दोनों भी इंस्टॉल करते हैं ना तब भी आपको कोई डिसएडवांटेज नहीं है इन चीजों का। तो अगर सपोज मैं यहाँ पे क्लास लेता हूँ, क्लास लेने के बाद में मैं यहाँ पे बीटन करता हूँ, ओके। इस बीटन पे करने के बाद यहाँ पे आपको दिख रहा है बी बीटन करके कि बूटस्ट्रैप 4 का आ रहा है। एंड देखिए जैसे जैसे मैं स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ तो आपको दिख भी रहा होगा कौन कौन से बूटस्ट्रैप 4 के हैं, कौन कौन से बूटस्ट्रैप 5 के हैं। देखिए ये बूटस्ट्रैप 5 का है, यहाँ पे साफ साफ लिखा है nav tab bootstrap 5 quick, okay, यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है, देखिए, ओके, ये आप समझ रहे हैं। तो ये आपकी हेल्प कर सकते हैं बहुत इजी टाइम में और बहुत जल्दी आप इस चीज से कोड लिख सकते हैं, जैसे कि आपने मेरे रियल वर्ल्ड के प्रोजेक्ट्स में देखा है गाइस, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों एक्सटेंशन आपको इंस्टॉल करने चाहिए एंड इंस्टॉल करने के बाद में किस तरीके से यूज करने वो भी मैंने आपको बता दिया गाइस, ठीक है। अब इसके बाद में आपको कौन सा इंस्टॉल करना है वो एक बार देख लेते हैं। तो चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट। सो नेक्स्ट चलेंगे यहाँ पे सेटिंग पे। सेटिंग पे आने के बाद यहाँ पे एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन थे मेरे पास में, या तो आप एक प्रिटियर करके एक एक्सटेंशन होता है वो इंस्टॉल कर लें, या तो एक सेकंड होता है आपके पास में यहाँ पे ब्यूटी करके, ठीक है। अब ये करता क्या है, ठीक है, मैंने यहाँ पे ब्यूटी क्यों लिया है, क्योंकि मैं यहाँ पे इसको मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि हमारे पास में जब हम ये ब्यूटी फाइव को इंस्टॉल करते हैं ना तो हमारे पास में ऑप्शन होता है, ठीक है, कि हम HTML, CSS and JavaScript तीनों की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं गाइस, ध्यान रखिएगा, इसके एडवांटेज मैं आपको बता रहा हूं। तो यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा किस तरीके से करना है। तो यहाँ पे एग्जांपल दे रहे हैं कि जिस तरीके से आपको चलाना है कि अंदर जाके कोड में सेटिंग भी कर सकते हैं आप पर्टिकुलर एंड अलग तरीके से भी कर सकते हैं, इसके शॉर्टकट अवेलेबल है, ठीक है। अब इसको इंस्टॉल कर लिया आपने, इंस्टॉल करने के बाद में आप करेंगे कैसे, सपोज मैं यहाँ पे क्या करता हूं, एक डिव लेता हूं, ठीक है, एक डिव के अंदर मैंने ये लिया, इसको लेने के बाद यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है, मैं रैंडमली कुछ भी कहीं पे भी लिख दे रहा हूं, ये देखिए कहीं पे भी क्लोज कर दे रहा हूं, ठीक है, यहाँ पे कोई फॉर्मेटिंग नहीं है। अब इसको फॉर्मेटिंग कैसे करेंगे आप, सपोज आपने कोई कोड लिख लिया, अब उस कोड को फॉर्मेट करना है आपको, तो आप यहाँ पे करेंगे क्या, यहाँ करेंगे सबसे पहले आप control A, okay, control A करने के बाद यहाँ पे आप कंट्रोल को प्रेस करके रखेंगे, फिर के दबाएंगे, फिर एफ दबा देंगे, ठीक है। अब उसके बाद देखा आपने यहाँ पे देखिए अपने आप ही यहाँ पे क्या हुआ, ये फॉर्मेट हो गया, ठीक है। तो ये है आपका फॉर्मेट करने का तरीका ब्यूटी फाइव के अंदर। एंड इसके बाद में इसी चीज को आप सीएसएस में कैसे करेंगे तो वो भी देख लीजिए। तो यहाँ पे सपोज मैंने डेमो लिया, ठीक है, डेमो लेने के बाद मैंने एक प्रॉपर्टी लिख ली यहाँ पे देखिए पैडिंग की, ठीक है, और सेकंड लिख रहा हूं मैं यहाँ पे स्पेस देने के बाद में देखिए बैकग्राउंड कलर की, ठीक है, ये चीज हो गई यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे स्पेस कितना है यहाँ पे, ठीक है, इस स्पेस को कैसे कवर करेंगे, सेम कंट्रोल ए, ठीक है, कंट्रोल ए के बाद कंट्रोल प्रेस करके रखेंगे, फिर के दबाएंगे, फिर एफ दबा देंगे, और देखिए उसके बाद यहाँ पे आपका फॉर्मेट हो गया है, ठीक है। तो ये है आपका सीएसएस के लिए, ध्यान रखिएगा। इसके बाद यही चीज आप जावास्क्रिप्ट में कैसे करेंगे, सो जावास्क्रिप्ट की फाइल पे आएंगे। जावास्क्रिप्ट की फाइल पे आने के बाद सबसे पहले सपोज मैंने यहाँ पे कुछ ले लिया, ओके, एंड then इसके बाद मैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि मैं बना रहा हूँ, यहाँ पे एक वेरिएबल बना रहा हूँ सपोज एक रैंडमली, ओके, ये देखिए यहाँ पे मैंने ये चीज लिख ली। ये चीज लिखने के बाद में अब नेक्स्ट मैंने लिया, नेक्स्ट वेर लिया मैंने एक और, एंड नेक्स्ट वेर लेने के बाद में मैंने यहाँ पे कर दिया डेमो वन, ये देखिए सपोज सेम, ठीक है, ये डेमो लिख दिया मैंने यहाँ पे। एंड इसके बाद में अब इसको फॉर्मेट करना है, तो फॉर्मेट करेंगे कैसे, तो करेंगे control A, control K, control F, ये देखिए, ओके, तो यहाँ पे भी आपको फॉर्मेटिंग दिख रही है कि किस तरीके से कर सकते हैं आप। तो ये आपका ब्यूटीफाई तीनों में ही एग्जिस्ट करता है, ध्यान रखिएगा, जो मैंने आपको बताया अभी कि ये ब्यूटीफाई वाला कैसे चलता है। अब बात करते हैं इसके बाद में नेक्स्ट की सिक्स नंबर पे कौन सा होने वाला है, तो चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट में। सो यहाँ पे आएंगे अपना सेटिंग पे। सेटिंग पे आने के बाद एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद सबसे पहले मैंने ब्यूटीफाई बता दिया अभी। अब इसके बाद में है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका ब्रैकेट, ठीक है। ये देखिए ब्रैकेट लिख रहा हूं मैं यहाँ पे। अब ब्रैकेट में आपका ब्रैकेट पेयर करके होता है, ये आपका ब्रैकेट पेयर, ये देखिए, ठीक है। इस वाले एक्सटेंशन को आपको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद इसका बेनिफिट क्या है समझिए। तो जब आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे तो इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे क्लियरली आपको दिख भी रहोगे कि अलग-अलग तरह के कलरफुल यहाँ पे आपके ब्रैकेट्स अवेलेबल हैं जिनको आपको इंडिकेट करेंगे ये लोग। तो किस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं वो देखिए। सबसे पहले आपका क्या है कि जो आप भी जो भी चीज लिख रहे हैं, आपका एचटीएमएल है, सीएसएस है, इसके अंदर आपका क्या है कि लाइक ये चीजें नहीं इतनी ज्यादा दिखेंगी नहीं इतनी, बट यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं डेमो के अंदर, ये देखिए आपको यहाँ पे ब्रैकेट दिख रहा है कि अलग कलर का हल्का सा आ रहा है। एंड then इसके अंदर जो भी मैं लिखूंगा पैडिंग, पैडिंग के बाद में यहाँ पे नंबर देखिए आप, यहाँ पे नंबर लिख दिया मैंने, ठीक है, ये चीज आपको विजिबल है। बट यही चीज मैं यहाँ पे फंक्शन के अंदर आके लिखूंगा ना, तो देखिए यहाँ पे मैं फंक्शन कर देता हूं, फंक्शन डेमो, ये देखिए आपको विजिबल हो रहा होगा, ये देखिए कलरफुल, आप समझ रहे हैं। तो कितना हेल्पफुल है आपका जावास्क्रिप्ट के साथ में कि यहाँ पे आपको कलरफुल ये चीजें दिख रही हैं कि कहां पे आपका कर्ली ब्रेसेस लगना है, कहां पे आपके स्क्वायर्स लगने हैं, जो भी चीज आपको यहाँ पे यूज करनी है वो आपके यहाँ पे अलग-अलग तरीके से आपको विजिबल हो भी रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज आप समझ गए कि किस तरीके से आप इस एक्सटेंशन को भी यूज करके आपका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो आप समझ गए कि इस चीज को यूज करने के बाद आपको कितने बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है। तो इस वाले को भी इंस्टॉल कर सकते हैं आप। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट जो सेवन नंबर पे होने वाला हमारा वो कौन सा एक्सटेंशन है। सो यहाँ सेम चलेंगे यहाँ पे सेटिंग पे। सेटिंग के बाद यहाँ पे आपका एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद अगेन आपको क्या करना है यहाँ पे, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बकेट वाला भी बताया प्रीवियस में, एंड यहाँ पे होगा आपका कलर हाईलाइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, क्योंकि आप सब के बहुत क्वेश्चन थे इसके लिए कि आप कौन सा हाईलाइट यूज करते हैं कलर के लिए जिसकी वजह से हमें वो कलर हाईलाइट दिखता है। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको ये दिख रहा है, इसका यहाँ पे लोगो देखिए, एंड इसके बाद में यहाँ पे नेम, नेम के बाद में यूजर ऑफ नंबर यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे रेटिंग, रेटिंग के बाद आप करेंगे इसको इंस्टॉल, इंस्टॉल करने के बाद में यहाँ पे इसका कोई डमी नहीं है, ठीक है। अब इस डमी को चेक करने का तरीका क्या है, तो यहां चलेंगे अपनी सीएसएस की फाइल में। सो सीएसएस की फाइल में आने के बाद सबसे पहले आप क्या करेंगे, सपोज मैंने एक क्लास का नाम ले लिया, डेमो करके ले रहा हूं मैं, ओके, एंड कलर ले रहा हूं मैं यहाँ पे, एंड कलर पे मैं लिख देता हूं यहाँ पे रेड, ठीक है। अब रेड लिखने के बाद में यहाँ पे सबसे पहले आपको इंडिकेट क्या कर रहा है, ये रेड कलर का, ओके। एंड इसके बाद में यहाँ पे आप क्या करना चाहते हैं, बैकग्राउंड ले रहा हूं मैं, ओके, एंड बैकग्राउंड पे सपोज मैं यहाँ पे लिख देता हूं ग्रीन, ओके, ये दिख रहा है आपको। तो ये आपका क्या करता है, कलर हाईलाइट कर देता है, जिसकी वजह से आपको क्या होता है कि यहाँ पे जो भी कलर आप यूज कर रहे हैं ना, वो आप कलर कोड के साथ करिए या जिस भी तरीके से करिए। सपोज मैंने यहाँ पे तो नाम लिख दिया, अब आप कहेंगे कि मैंने ना, नाम लिखा यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे ब्लैक लिख देता तो देखिए ब्लैक हो जाता, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे कर दूं व्हाइट तो देखिए अब व्हाइट के लिए हमारे पास में कोड क्या होता है, एफएफ, ये देखिए, ओके।
ये आपको दिख रहा है। तो इस तरीके से आपका क्या है कि आपका कलर हाईलाइट करने के लिए यूज करते हैं हम इसको। अब इसके बाद में आपका नेक्स्ट कौन सा होने वाला है वो भी एक बार देख लेते हैं, ठीक है। इस वाले के लिए आप समझ गए कि किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं और इसका बेनिफिट क्या है। तो एट नंबर का आपका एक्सटेंशन कौन सा है वो देख लेते हैं एक बार। सो सेम आप यहाँ करेंगे सेटिंग पे, सेटिंग के बाद आपका एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद में अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सेम आपका नेक्स्ट है आपका हाईलाइट से ही रिलेटेड है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे हाईलाइट, ओके, हाईलाइट लिखना है आपको यहाँ पे हाईलाइट। हाईलाइट के बाद में आपको ये हाईलाइट किस चीज के लिए, आपका हाईलाइट मैचिंग टैग के लिए। अब ये करता क्या है, ठीक है, इस वाले के लिए आप समझिए कि ये वाला आपका एक्सटेंशन करता है क्या और इसको मैं क्यों यूज करता हूं। अब यहाँ पे आपको विजिबल हो भी रहा होगा, तो देखिए यहाँ पे इन्होंने इंडिकेशन दे रखी है कि किस तरीके से ये चीजें आपको विजिबल हो रही है, साइड में आपको दिख भी रहा होगा एंड यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा कि किस तरीके से ये चीजें चल रही हैं, ठीक है। अब इसका यूज किस तरीके से हम कर सकते हैं वो देखते हैं। तो यहाँ चलेंगे अपने एचटीएमएल में। एचटीएमएल में आने के बाद में आप सबसे पहले मैं थोड़ा सा स्पेस खत्म कर दूं एंड यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस करते हैं एंड then इसके बाद में यहाँ पे आप लेंगे कोई भी एक चीज ले लेते हैं, डिव ले लिया मैंने सपोज, ठीक है, एक क्लास के साथ में यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है। एक और डिव ले लेता हूं मैं सेम यहाँ पे आपका क्लास के साथ में, ये देखिए थोड़ा सा कंटेंट हमें चाहिए ना चीजों को दिखाने के लिए, ये देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है। सपोज मैं यहाँ पे आपका डिव सिलेक्ट करता हूँ, ओके, डिव जैसी सिलेक्ट करता हूं तो यहाँ पे आपको येलो कलर दिख रहा होगा, तो देखिए येलो कलर यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है, ये देखिए यहाँ पे आपको विजिबल हो रहा है, ये देखिए साइड में भी आपको यहाँ पे येलो कलर विजिबल हो रहा है कि जो आप टैग सिलेक्ट कर रहे हैं वो। एंड then इसके साथ में अगर मैं टॉप वाला करता हूं, अगर मैं बॉडी कर देता हूं, ये देखिए हेड कर रहा हूं तो हेड पे देखिए, ठीक है, एचटीएमएल देखिए, तो ये आपका क्या बताता है, ये बताता है आपका ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग, ठीक है, जिससे कि आपकी हेल्प हो सकती है। बहुत लंबे लंबे जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, लंबे लंबे कोड्स होते हैं आपके जो, उसमें आपको फाइंड करने में आपके एलिमेंट्स को ना बहुत ईजी वे होगा इसके साथ में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये आप समझ गए कि किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं हाईलाइट मैचिंग टैग को। अब बात करते हैं इसके बाद में नाइन्थ नंबर का कि नाइन नंबर पे कौन सा होने वाला है हमारा। तो चलते हैं यहाँ पे अपने नेक्स्ट। सो सेम आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग पे, सेटिंग के बाद आपका एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद में अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ लिखेंगे आप इमेज, इमेज के बाद में आपका इमेज प्रीव्यू, ठीक है। अब इमेज प्रीव्यू करने का क्यों आपको मैं ये बता रहा हूं एक्सटेंशन सबसे इंपॉर्टेंट आपने देखा होगा, जब कभी भी मैं आपको प्रोजेक्ट देता हूं ना और जब कभी भी मैं आपको प्रोजेक्ट सिखाता हूं तो उसमें मैं क्या करता हूं कि जैसे ही मैं एचटीएमएल के अंदर इमेज लेता हूं ना तो उसका प्रीव्यू आ जाता है मेरे पास में। कैसे, तो देखिए किस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। पहले तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है, नाम याद रखिएगा, यूजर नंबर ऑफ यहाँ पे याद रखिएगा, ठीक है। एंड इसके बाद में आप क्या करेंगे, इसको यहाँ पे लेंगे डिव। सपोज मैंने यहाँ पे डेमो ले लिया, ठीक है, एक आपका डिव है। इसके बाद में आप इमेज टैग ले रहे हैं, एसआरसी ले रहे हैं। एसआरसी के अंदर मेरे को यहाँ पे इमेज चाहिए, तो इमेजेस नाम का फोल्डर है ऑलरेडी मेरे पास में, तो मैं क्या करूंगा, इमेजेस नाम के फोल्डर के अंदर दो इमेजेस है मेरे पास में, मैं वन वाली ले रहा हूं एंड यहां कर दूंगा मैं इसको। देखिए जैसी मैंने आपकी इमेज यहाँ पे कॉल करवाई तो सबसे पहले आपको प्रीव्यू दिख रही है इमेज की, देखिए जैसी मैं होवर कर रहा हूं फर्स्ट एंड सेकंड आपको यहाँ पे साइड में देखिए यहाँ पे इमेज प्रीव्यू दिख रहा होगा बारह नंबर की लाइन पे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं सेकंड आपको करके दिखाऊं सेकंड इमेज भी, तो देखिए सेकंड इमेज के लिए भी ले रहा हूं सेम मैं, एंड यहाँ पे मैं इमेजेस स्लैश सेकंड नंबर की इमेज एंड जैसे मैंने यहाँ पे क्लोज करा आपका एंड यहाँ पे आपको रेड कलर की इमेज दिख रही होगी। अगर मैं इसके ऊपर होवर भी लेके जाऊं तो आपको यहाँ पे रेड कलर की इमेज दिख रही होगी, ठीक है। तो ये इमेज प्रीव्यू आपका बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है लंबे लंबे प्रोजेक्ट्स में कॉल कराने में इमेज के अंदर, कि आप जब इमेज कॉल करवाते हैं तो आपका पाथ सही है या नहीं है, ये चीज आपके इसमें बहुत हेल्प होती है गाइस, ठीक है। तो ये वाला एक्सटेंशन भी आप समझ गए कि किस तरीके से आप यूज कर सकते हैं और किस तरीके से आप इंस्टॉल करेंगे। अब बात करते हैं इसके बाद में टेंथ नंबर का आपका कौन सा होने वाला एक्सटेंशन, तो उसको भी देख लेते हैं एक बार। सो गाइस, तो फिर अगेन यहाँ पे सेटिंग, सेटिंग के बाद आपका एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद में आप सबसे इंपॉर्टेंट, ओके, अब यहाँ पे आप लिखेंगे जावास्क्रिप्ट के लिए, ठीक है। ये बात हो गई थी अभी आपके एचटीएमएल के अंदर और जो प्रीव्यू दे, तो ES6 है आपका, ES6 के अंदर आपके सामने ये है, इस एक्सटेंशन को आप कर लेंगे इंस्टॉल। इस एक्सटेंशन को यूज करने के बाद में आप क्या करेंगे, तो इसको यूजेस किस तरीके से, देखिए सारे के सारे आपके यहाँ पे लिखे हुए हैं कि किस तरीके से आपको चीजें मिलेंगी और किस तरीके से आप लिख भी सकते हैं इसको प्रॉपरली। तो यहाँ पे इस एक्सटेंशन को यूज करने का तरीका क्या है वो देखिए। तो चलेंगे अपनी जावास्क्रिप्ट वाली फाइल पे एंड अगर मैं यहाँ पे लिखता हूं फंक्शन, तो फंक्शन लिखने के बाद में यहाँ पे आपके सामने एग्जांपल यहाँ पे आपको दिख भी रहे होंगे, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूं, ये देखिए हिंट यहाँ पे आपके सामने पहली है कि कर्ली ब्रेसेस के साथ में, ठीक है। एंड इसके अंदर अगर मैं यहाँ पे करा दूं आपका इफ, इफ के बाद में आपको स्टेटमेंट दिख रही है, ये देखिए ये सारी की सारी चीजें आपको विजिबल है, ठीक है। ये देखिए आपकी if else की कंडीशन आपके सामने आ गई। तो किस तरीके से ये आपका इसी के तरह थ्रू हो रहा है आपका, जो भी मैं आपके जावास्क्रिप्ट के ES6 की जो भी चीजें आपको चलानी है ना, सपोज कॉन्स्ट लिख रहे हैं आप, ठीक है, एंड यहाँ पे आपको विजिबल भी हो रहा है, ठीक है। अगर मैं लेट लिख रहा हूं तो देखिए यहाँ पे आपको चीजें दिख रही है। तो ये आपका हिंट देने के लिए, ठीक है, कि किस तरीके से आपको चीजें मिल जाएंगी, किस तरीके से आपको कोड लिखना है, क्या उसकी स्पेलिंग है, किस तरह का उसका स्ट्रक्चर होने वाला है, ये। तो ये सारी की सारी चीजें थी आपकी टॉप 10 की। अब बोनस क्या होने वाला है वो भी मैं आपको बता देता हूं कि बोनस के अंदर जो मैंने 5 रखे हैं आपके एक्सटेंशन जिनको यूज करना आपका मैंडेटरी है, वो देख लेते हैं एक बार। सो गाइज आपको क्या करना है, अगेन सेटिंग पे, सेटिंग के बाद आपका एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑटो क्लोज, ठीक है, ऑटो क्लोज लिखेंगे आप टैग, ठीक है। इसको लिखने के बाद सबसे पहले नंबर पे आपको ये मिलेगा, इसको करेंगे आप ओपन। इसको ओपन करने के बाद आप दिखेगा आपको यहाँ पे कि सबसे पहले आपके यूजर एंड नेम एंड यहाँ पे आपको कितनी रेटिंग दी गई है। इसके बाद आप इसे कर लेंगे इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके का ये एंड एग्जांपल भी देखेंगे तो आपका एग्जांपल में ये आपका यहाँ पे एचटीएमएल लिख रहा है एंड जैसे आपका ओपनिंग टैग लिखता है ना तो क्लोजिंग टैग अपने आप लिख जाता है। तो यही चीज हमारे साथ में यहाँ पे भी हो रही है। अभी आपने देखा जितने भी मैंने आपको एग्जाम्पल्स दिए उसमें भी सपोज मैं यहाँ पे डिव लिख रहा हूँ, अब डिव के बाद जैसे मैं इसको यहाँ पे बंद करूंगा, it means कि ओपनिंग टैग को बंद करूंगा तो आपका क्लोजिंग टैग ऑटोमेटिक यहाँ पे दिखेगा। अगर यही चीज मैं अगर पूरे के पूरे पेज को हटा दूं, अगर मैं यहाँ पे लिखूं एचटीएमएल, तो देखिए जैसे मैं एचटीएमएल लिखूंगा तो आपका यहाँ पे दिख रहा है, और जैसे मैं यहाँ पे करता हूं हेड, हेड के बाद हेड, यहाँ पे देखिए टाइटल, तो आपको दिख रहा है यहाँ पे किस तरीके से ये सारी की सारी चीजें चल रही हैं, ठीक है। तो ये आपका एक्सटेंशन बहुत हेल्पफुल है कि लाइक कि आपको कोई भी चीज बार बार रिपीट करने की जरूरत नहीं है कि आपको एक बार एक टैग लिखिए, अपने आप क्लोजिंग टैग अपने आप ही क्लोज हो जाएगा, ठीक है। अब ये समझ गए आप कि किस तरीके से आप इसको ले सकते हैं। ये था आपका बोनस का पहला एक्सटेंशन। अब बात करते हैं इसके बाद में बोनस के सेकंड एक्सटेंशन के बारे में, तो वो कौन सा होने वाला है वो देख लेते हैं। सो गाइस सेम चलना है आपको सेटिंग पे, सेटिंग के बाद आप चलेंगे यहाँ पे सेम एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद में अब आपको क्या करना है, ऑटो रीनेम करके आपका यहाँ पे एक एक्सटेंशन अवेलेबल है आपके पास में। ये क्या करता है ये देख लेते हैं एक बार में।
तो आपको क्या करना है, सबसे पहले सर्च करना है, सर्च करके लोगो कुछ इस तरीके का है, आप यहाँ पे नाम देख लीजिए ऑनर का, एंड then उसके बाद में यूजर, नंबर ऑफ यूजर कितने, स्टार कितने मिले, एंड इसको कर लेंगे आप इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे आएंगे नीचे सेम, एंड नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक एग्जांपल मिलेगा। तो एग्जांपल में भी यहाँ पे देखिए ये करके दिखा रहे हैं कि किस तरीके से आपका रीनेम कर सकते हैं। तो ये अगर ये आपको प्रैक्टिकल देखना है तो देखिए किस तरीके से, सपोज मैंने यहाँ पे आपका एचटीएमएल लिखा है, ठीक है, सपोज मैंने यहाँ पे एचटीएमएल लिख रखा है, ठीक है, अगर मैं इस एचटीएमएल के वर्ड को चेंज कर दूं, सपोज मैं डिव कर दूं, ठीक है, तो देखिए डिव हो गया। देखिए यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे कर दूं पी तो पी हो जाएगा, एंड अगर जो टाइटल लिखा है उसे मैं एच वन कर दूं तो देखिए एच वन। मैंने हर किसी में आपका ओपनिंग टैग को चेंज करा है, वो अपने आप ही उसका क्लोजिंग टैग भी चेंज हो रहा है। अगर सपोज मैं क्लोजिंग को भी चेंज कर दूं, यहां पे मैं कर देता हूं आपका सेक्शन, ये देखिए, तो यहां पे आपको मैंने सेक्शन लिखा है और सेक्शन मैंने गलत लिखा है तो इसलिए गलत, देखिए सेक्शन लिखा है। अब वही चीज आपका ओपनिंग टैग भी हो गया, आप समझ रहे हैं। तो किस तरीके से आपका ये काम आ सकता है, ये आपका रीनेम करने के लिए। तो आप जब भी कभी बहुत लंबे लंबे कोड होते हैं ना आपके, तो उसमें आपको बहुत सारी चीजें चेंज करनी पड़ती हैं, ओके। तो उस टाइम पे आपका ये वाला एक्सटेंशन ना बहुत हेल्पफुल है आपके लिए, ठीक है। तो आप समझ गए कि किस तरीके से सेकंड नंबर का जो आपका बोनस है, बोनस वाला एक्सटेंशन भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। अब बात करते हैं थर्ड नंबर के बोनस के एक्सटेंशन के बारे में कि वो कौन सा होगा, तो देख लेते हैं एक बार। सो गाइस क्या करेंगे, अब चलेंगे सेम सेटिंग पे। सेटिंग पे आने के बाद एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट गाइस जो कि मैंने अपने प्रोजेक्ट में सबसे ज्यादा यूज करा है ना, जिसका नाम है आपका लाइव सर्वर, ठीक है। अब ये लाइव सर्वर चलता है कैसे, देखिए सबसे पहले आपको ये सर्च करना है, सर्च करके ये लोगो है आपका, इसको कर लेंगे आप इंस्टॉल। इंस्टॉल करने के बाद में ये आपका क्यों टाइम सेव कर सकता है ये समझिए। आप जब कभी भी इसको आप यूज करेंगे ना तो ये किस लिए यूज करेंगे, आपको ब्राउजर पे बार बार रिफ्रेश करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी गाइस जब आप इसको यूज करेंगे। इसको यूज करने का मेथड क्या है वो देख लेते हैं एक बार। तो यहां करेंगे सबसे पहले अपना यहाँ पे एचटीएमएल, सपोज मैं आपको जितनी भी चीजें मैंने सिखाई हैं उसके अकॉर्डिंग ही, एंड यहां ले लेता हूं मैं आपका एच वन, ठीक है। इस एच वन में मैं यहाँ पे लिख देता हूं लाइव सर्वर, ये देखिए ये चीज लिख ली मैंने। ये चीज लिखने के बाद में अब मेरे को इसका प्रीव्यू चाहिए, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आपको दिख रहा है गो लाइव, गो लाइव करके यहाँ पे राइट हैंड साइड में देखिए, अगर मैं इस पे कर दूं क्लिक, तो क्लिक करने के बाद में ये ब्राउजर अपने आप, ब्राउजर पे अपने आप ही मेरे को रीडायरेक्ट कर देगा। देखिए जैसे मैं करूंगा इस पे क्लिक, क्लिक करने के बाद देखिए मैं यहाँ पे आ गया ब्राउजर पे। इस ब्राउजर पे आने के बाद यहाँ पे देखिए लाइव सर्वर लिखा हुआ है। अभी क्या है कि मैंने यहाँ पे क्या लिखा था आपका लाइव सर्वर, अगर सपोज मैं यहाँ पे लिख देता कुछ और तो देखिए किस तरीके से होता है। देखिए लाइव सर्वर भी लिख रहा हूं और मैं यहाँ पे डमी टेक्स्ट भी ले ले रहा हूं, ये देखिए, ठीक है। अब इतनी चीज कर दी, यहाँ पे मैंने सेव करा और सेव करने के बाद हमें अब ब्राउजर पर रिफ्रेश करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर हम चले यहाँ पे ब्राउजर पे तो देखिए ब्राउजर पे अपने आप ही यहाँ पे पैराग्राफ आ चुका है, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं कि जो भी चीज आप चेंज करेंगे अपने यहाँ पे कोड पे, वो चीज आपकी रिफ्लेक्ट करेगी बिना रिफ्रेश करे, किसके थ्रू, लाइव सर्वर एक्सटेंशन के थ्रू। और यही चीज मैं सबसे ज्यादा यूज करता हूं अपने उसमें। एंड इस सारे के सारे जितने भी मैं आपको बता रहा हूं ना एक्सटेंशन, इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे गाइस, जाके आप इनको इंस्टॉल कर सकते हैं डायरेक्टली। एंड जैसे जैसे मैं मेथड बता रहा हूं वैसे वैसे आप इनको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप समझ गए कि किस तरीके से आप इनको यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके बाद में लाइव सर्वर हो गया आपका। अब इसके बाद में आप देखते हैं फोर्थ नंबर का बोनस एक्सटेंशन कौन सा होने वाला है, उसको भी एक बार देख लेते हैं। सो गाइस चलना है सेम सेटिंग पे। सेटिंग पे आने के बाद आपका एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद में अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपके फाइल के आइकन कैसे मिलेंगे आपको, ठीक है। तो वो मैं यहाँ पे जो यूज करता हूं वो है आपका मटेरियल आइकन। तो वो देखिए मटेरियल, आइकन थीम आप लिखेंगे यहाँ पे, लिखने के बाद आप सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको ये मिलेगा, इसका लोगो देख लीजिए, लोगो के बाद यहाँ पे नाम देखिए, नाम के बाद यूजर कितने हैं इनके पास में वो देखिए। इसको इंस्टॉल करने के बाद आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कितनी सारी फाइल्स के आइकन आपको किस तरीके से दिखने वाले हैं, वो इन्होंने यहाँ पे इंडिकेट कर रखा है। और यही चीज आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरे HTML5 का आइकन यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, CSS पे देखिए CSS 3 का, एंड यहाँ पे जावास्क्रिप्ट की फाइल पे जावास्क्रिप्ट का, ठीक है। तो ये सारे के सारे आइकन्स क्यों विजिबल हो रहे हैं मेरे को इस वाले एक्सटेंशन की वजह से, क्योंकि जो मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर रखा है। तो अगर आप इस वाले एक्सटेंशन को यूज करते हैं तो फिर उसके बाद में आपकी फाइल के आगे भी आपके आइकन्स शो करने लगेंगे, ठीक है गाइस। तो ये था आपका बोनस नंबर 4 का आपका एक्सटेंशन। अब इसके बाद में बात करते हैं लास्ट एक्सटेंशन की, जो कि बोनस के अंदर होने वाला है, तो वो भी देख लेते हैं एक बार में। सो गाइस चलेंगे यहाँ पे सेम सेटिंग पे, सेटिंग के सेटिंग पे जाने के बाद आपका एक्सटेंशन, एक्सटेंशन पे आने के बाद आपको क्या सर्च करना है, वीएस, ठीक है, वीएस कलर, कलर के बाद में आपका कलर पिकर, ठीक है। अब इस चीज को सर्च करने के बाद में सबसे पहले आपको ये मिलेगा। अब ये आपको लोगो ध्यान रखिए, लोगो के बाद में यहाँ पे देखिए ऑनर कौन है, इसके बाद में यूजर्स कितने हैं, यहाँ पे देखिए उसके बाद रेटिंग कितनी मिली हुई है। इसको कर लेंगे आप इंस्टॉल। अब इस वाले का बेनिफिट क्या है, ये मैं यहाँ पे क्यों इंस्टॉल करके रखा है और मेरा इसका यूज क्या है, इसका यूज है आपका सीएसएस के अंदर, ठीक है। अगर मैं चलूं यहाँ पे सीएसएस में एंड सेम मैं यहाँ पे कोई एक क्लास ले लूं, ठीक है, और क्लास लेने के बाद में मैं यहाँ पे कलर कर दूं यहाँ पर रेड, ये देखिए पहले तो इंडिकेट करने वाला आपको रेड करके दिख रहा है। अब चाहते हैं आप कलर चेंज करना, तो मैं क्या करूंगा, जैसे इसके ऊपर होवर जाऊंगा ना, तो होवर जाने के बाद ये देखिए यहाँ पे आपको यहाँ पे विजिबल हो रहा है आपको कि किस तरीके से ये चीजें चल रही है यहाँ पे आपकी, कि आपको कलर पैलेट यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। और यहां से आप कलर भी चूज कर सकते हैं और बदल भी सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। आपको कोई भी कोड लिखने की जरूरत नहीं है। एंड then उसके बाद में ये चीजें यहाँ पे आपके सामने दिख जाएंगी, ठीक है। तो कलर हाईलाइटेड एक हो गया आपका, एंड इसके बाद में ये चीज हो गई आपकी कि किस तरीके से ये चीज आप सेट कर सकते हैं। तो जितने भी मैंने आपको अभी यहाँ पे एक्सटेंशन बताए ना, आपको 10 तो मैंने वैसे बताए, एंड देन उसके बाद में 5 मैंने बोनस बताए गाइस। तो ये सारे के सारे आप यूज कर सकते हैं अपने रियल वर्ल्ड की चीजों के साथ में, जितनी भी चीजें मैं आपको दिखाता हूं, जितने भी मैंने प्रोजेक्ट्स बता रखे हैं आपको। एंड इसके बाद में कोई भी आपको डाउट होता है, कोई भी आपका एक्सटेंशन इंस्टॉल नहीं होता, तो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, या तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज करके भी अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं गाइस, पूछ सकते हैं गाइस। जब तक के लिए टिल देन, जय हिंद गाइस।